हलो दोस्तों मैं हूँ दीपक और आपका स्वागत करता हूँ अपने इस यूलिप चैनल पे CGPSC ASV की तैयारी 2021 ठीक है अब की बार PSC पार तो question paper का जो series चर रहा है उसमें मैं अभी 2017-18 का paper ठीक है जो 2018 में हुआ था 2017 लिखाता है CGPSC CGPSC 2017 लिखाता है तो इसको मैं लेके आने वाला हूँ पूरा solution आपको कराने वाला हूँ और साथ में नए updates भी दूँगा उसमें ठीक है तो सबसे पहले मेरे YouTube चैनल को अगर subscribe नहीं किया है तो subscribe करें और bell icon को जरूर प्रेस करने ठीक है ये है हमारे चैनल दो चैनल है दरिगवेट एकडमी इसमें भी CGPSC का सारा तयारी का material डाला जाता है और मुगेरी के बॉइसिस में जो है external knowledge के साथ साथ आपका CGPSC का exam का तयारी का video डाला जाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो पहला question हम लेंगे exam CGPSC है 2017 ये 2018 में हुआ था पेपर ठीक है नाम रहता है CGPSC 17 तो पहला question आपके सामने में आने वाला है तो तयार हो जाए तो पहला question ये रहा आपके screen पर पहला question है निमलीखित में से किस अधिनियम द्वारा British East India Company का भारत में व्यपारिक एकादिकार समाप्त किया गया तो जो व्यपारिक एकादिकार है वो समाप्त हो गया था 1813 का chartered एक था उसमे ठीक है चीन और चाइना को छोड़कर आपका पूरा एकादिकार समाप्त हो गय पूरता अगर नहीं लिखा है तो इसका जो सही आंसर आएगा वो है 1813 B इसका सही आंसर है 1813 में ठीक है अगला question हम देखते हैं सीवा जी के जो अर्ष्ट प्रधान है निमलीखित में अधिकारी थे ठीक है कौन कौन से अधिकारी थे इसमें मजुंदार थे ठीक है दबीर थे वाकनिस थे और सूर्मिस भी थे तो इसका जो सही आंसर है वो है एक दो तीन चार ठीक है सभी इसमें थे अर्ष्ट प्रधान में आठ लोग थे तिसरा निमलीखित में से कौन से जोरी मुगल कालिन इमारत इमामिस्थान सुमेलिद नहीं है तो देखिए सेर सहा का मगबरा सासाराम में है हुमायू का मगबरा दिल्ली में है जहांगीर महल वो बुहरानपूर में नहीं है यह कहां पे है लाल खीले के अंदर में कहां पे है लाल खीले के जो अंदर में है ना इसका जो है जहांगीरी महल है बुलंदर वाज़ा फतेपुर सिक्री में है आगरा के आज पास का छेतर फतेपुर सिक्री ठीक है वहां बुलंदर वाज़ा है बेबी का मगबरा और अंगाबाद में है तो इसका जो सही आंसर है वो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा ये नहीं होगा, ये नहीं होगा कौन होगा, C जहांगीर महल ये कहां पे है, लाल के लिके अंदर में है तो ये गलत आंसर लिखा हुआ है तो इसमें सुमेलित नहीं है पूछा है, तो इसका जो सही आंसर होगा जहांगी महल वो बुहरान पूर में नहीं है बलकि लाल कलेके अंदर में है तो अगला कोश्चन जलते हैं, अगला कोश्चन हमारे पास ये है चौथा क्वेशन सारे सुमिलित है अगला देखते हम लोग निमलिखित में से कौन सी नदी घाटी गोडवाना यूगिन कोईला के भंडार के दृष्टी से सरवाधिक महत्वपून है जो गोडवाना लेन होता है कोईले के लिए बहुत ही महत्वपून होता है तो वो जो है आंसर इसका दामोदर नदी घाटी यह कहाँ पे है तो यह जारखंड जो जारखंड है मारा राज्य ठीक है वहाँ पे है यह ठीक है दामोदर नदी घाटी वहाँ पे कोईले के बहुत बड़े बड़े भंडार है एपी चेटरजी के भारत के प्राकृतिक विभाजन या विभागों की योजना स्कीम में महानदी बेसीन को महादीपी पठार के किस उप विभाग में रखा जाता है जैसे AP चेटरजी है न, ASP चेटरजी उन्होंने भारत का विभाजन अलग-अलग भागों में किया है तो महाधीपी पठार है उसमें हमारा आता है पूर्वी पठार हमारा जो 36 गड़ा है वो पूर्वी पठार में आता है ठीक अगला देखते हैं किस वर्ष को भारत के जनानंकी का विभाजक कहा जाता है ठीक है तो इसको कहा जाता है 1921 को क्यों क्योंकि इस वर्ष से लगातार जो हमारी जनसंख्या है न भारत की वो लगातर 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 ग्रोथ हो रही है एक वर्स ऐसा नहीं आया है जिसम कमी आया है हर वर्स चार परसेंट, पांच परसेंट, छै परसेंट, दस परसेंट हर वर्स बढ़ रहा है जनसंख्या तो इसलिए जो है 1921 को जनांकी की कभी भाज़ा कहा गया है तुकि इस वर्स से हमेशा जनसंख्या बढ़ते गया है कभी कम नहीं हुआ है अधिकारों को मूल अधिकार क्यों कहा जाता है अब ये भी कोई पुछने वाली बात है लेकिन ठीक है प्रश्ण पूछ दिया है तो हम बताते हैं इसका अंसर अधिकारों को मूल अधिकार क्यों कहा जाता है तो मूल अधिकार क्यों कहा जाता है क्योंकि ये सविधान में उलक्खित है सही बात है ये उलक्खित है सविधान में लिखा गया है ये अब प्रजातांत्रिक होता है ऐसा नहीं है प्रजातांत्रिक नहीं है लोक कल्यानकारी है क्या नहीं है लोक कल्यानकारी मतलब ऐसा ये काम करता है क्या लोगों की भलाई के लिए ऐसा कुछ नहीं है ये सिर्फ क्या करता है ये व्यक्तित्व विकास के लिए आवश्चक है ये सही बात है संसर जिसकी विरुथ कानून नहीं बना सकती ये भी सही बात है तो एक चार और पाँच नहीं एक चार और पाँच फिसमें दिया है सी आंसर इसका राइड आंसर होगा ठीक है अब लोग कल्यानकारी काम कौन करता है ये बता देता हूँ जैसे जो समास सेवक रहते हैं वो करते हैं ये सविधान में लखी था ये कैसे करेगा भी ये सिर्फ लोगों को क्या करता है व्रक्तितो विकास के लिए आवस्त्यक्ता प्रदान करता है सविध्धान संसुधन प्रक्रिया किसन दर्म कौन सा सुमेली भी नहीं है this ने कि इसते हैं। राश्टपती की निरवाचन योग्ययता को नहीं कर सकते राश्टपती निरवाचन की प्रक्रिया थोड़ा बहुत बदल सकते हैं लेकिन जो ओवराल अंसरा रहे इसका वो है हमारे पास इसका जो है तो चौथा पाँचवा और छटवा मतलब दी इसका सही आंसर होगा कौन इसका सही आंसर होगा डी युग्यता को हम लोग राश्पति की पत की सरते और राश्पति का कारेकाल इनको हम लोग चेंज नहीं कर सकते तो इसका सही आंसर ये है तो सविध्धान-सन-सुधन की इसे क्या सैनदर में कौन सा सुमिलित नहीं है ठीक है? तो इसत उछी नहीं कर सकते ऐसे आपको माहन करकशला है तो राश्च्बती की सर्तें है, योगयेता है, और क्ारेकाल इसको म लोग चिन नहीं कर सकते है BY राश्रपती का कारयकालना पाँच वर्स उसको हम लोगस नससन सुधन्द्वारा जो है नहीं कर सकते हुए संससाथ का उडिवेसन भुलाना सवाब बेखी सक्ति नहीं है वो प्रतार का नौर्मल कंडिशन और किसी विधियक को आपक्ति उसाही ध्यत बैदेना हाँ यह उसकी दिमाग का काम है ना अगर कोई गलग काम हो रहा है तो वहा पर उसको वापस भेदे मंत्री पड़िशत्र सदस्य की नुक्ति करना यह उसका काम नहीं है स्ववव एक कार राजय पाल दरह भजे कि विज्व कर सक रखना यह इसकी स्वव एक हो सकती है किसी के परामर्स पर मंत्री परिशत के पुनर विचार हे तू कहना ये भी कह सकता है लेकिन इसमें दिमाग जो है उतना नहीं लग रहा है तो जिसमें दिमाग लग रहा है वो क्या है दूसरा तीसरा उसका सही आपका जवाब है यानि कि तीसरा चौथा और साथवा और आठवा तीसरा चौथा साथवा और आठवा मतलब इसका सही आंसर है इसका सही जवाब है तीसरा चौथा शाथवा और आठवा देखे यह भी सही है मंत्री पर शाथ से पुनर विचारी तु कह सकता है किसी विद्यक को रोग कर रखना और पर आपती सही तुछको वापस बेदने नहीं है यह भी सही है तीसरा चौथवा और साथवा और आठवा यह सही है मैं इसको चौथा बोल ला था था थोड़ा सा कंक्यूजन हो गया था ठीक है तो कोई बात नहीं नेक्स चलते हैं वर्स 2011-12 से 15-16 की अवधी में भारती अर्थ विवस्ता की विद्धी दर में स्तेवा चेतर का योगदान तो बेखें उस समय जो स्तेवा चेतर का योगदान था 15-16 में अब तो नहीं पूछा जाएगा उस समय था 66% पर अभी का डेटा आप याद रखें तो अभी सेवा चेतर का योगदान था 46.19 प्रतीसत है उसको आप याद रखें सेवा चेतर का 46.19 प्रतीसत है आर्थिक सर्विक्षण 19-20 का आंकड़ा मैं बता रहा हूं ठीक है तो चालू लेखा घाटा C.A.D. क्या है यह चालू लेखा घाटा है यह आर्थिक मतलब अर् बैंकों में खोले गया चालू लेखा जर्मारासी से यह कुछ नहीं है चालू वर्स में साकारी राजस्वist यह नहीं है देश में पुल निर्याद कुल आब आध से अधीक होने वाला घाटा यहाज आइस तेक है यह आ बैंदर हम पुल निर्याद करते हैं और दूसरे कि अगर हम बात करें तो वह है नमबर 13 निमलिकित में से क्या सही धंग से समझाता है कि भारत अलपविक्सित अर्थवस्ता है कि अगर किसी भी देश की अगर हम बात करें तो अलप विक्सित या फिर कहा जाता है अविकासिल एक विकासिल देश होता है एक अविकासिल होता है तो अविकासिल को अलप विक्सित कहते हैं तो क्या क्या देखा जाता है उसमें आय का समान वित्रान ये देखा जाता है उच निर्भरतादर हाँ दूसरे देशों पर हम निर्भर जैसे इलेक्ट्रोनिक समान करीब बात करें तो हम totally dependent है दूसरे देशों पर राष्टी आय में वृद्धी की धीमिदर ये धीमिदर से फरक नहीं परता है दूसरे देश की भ लाना है तो बैंक वावित्री चेतर में परिवर्तन की जरूरत पढ़ती है तो इसका जो सही आंसर है एक दो और चार होना चाहिए एक दो और चार यानि कि भी इसका सही आंसर होना च्छी है बैंक वावित्री चेतर में परिवर्तन जरूरी हो जाता है ठीक है लेकिन इसका जो सतीक आंसर अगर हम लें तो इसका जो सही आंसर है वो एक और चार भी हो सकता है तो एक चार करेक्ट नहीं होगा यह इसमें भी नहीं होगा तो आंसर इसका क्या होगा सिर्फ भी होगा एक दो और चार इसका तीसरा बिल्कुल गलत है ठीक है और उप्रोक्त सभी नहीं हो सकता ये तीसरा वाला विल्कुल गलत हो गया तो C और D बज़ता है चार उतना सटीक नहीं लग रहा है तो इसका जो सही आंसर होगा वो बी होगा एक दो और चार तेरवाग बाद हम चौधवाय में नंबर पे चलते हैं तो हमारे जो question है वो है अधोलिखित में से कौन एक गीता की प्रमुक्स इच्छा है जो गीता है मारे पास जिसे स्रिकृष्ण भगवान ने दिया था उप्देश उसमें जो है निसकाम कर्मयोग की बारे में बताया जाता है देखिए अगर आप काम करते रहते हैं काम करते रहते हैं नि में जाते हैं तो आपको देखें दूसरे गरंथों को नहीं बलकि गीता को यानि के गीता पर आपको हाथ रखकर जो है आपसे question पूछा जाता है ताकि आप सहीं जवाब दें अधोलोखित में से कौन एक दारा सीकों की रचना है तो दारा सीकों ने जो लिखा था वो सिर्र बॉक्स में बताइए चलो मैं ही बता देता हूँ अकबर का जो टॉम है यानि अकबर का जो मगबरा है वो आगरा में है ठीक आगरा में है उसको आप याद रखें क्योंकि अगला question हो सकता है पूछ दे अधोलोखित में से कोन एक चारवाक के नुसार सर्वोच्चिमूल है जो चारवाक है ना उसके अंसार जो सर्वोच्चिमूल है वो है काम देखे अगर आप जीवन में आये हैं तो जीवन जीओ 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 रीड़ लो और घीपियो इसका बहुत ही महतों कुर्शी धान देखे इसका भी अलग अलग आदमी का अलग अपना अपना मत होता है द भूग दिलास याने के मौज मस्ती खाना पीना दुनिया भर जीतना भी इस दुनिया में है वो सारा काम वो करना चाहता था ठीक है इसलिए चारवाक को जो है प्रत्यक्ष कहा जाए तो उसका जो मुल उद्देश से था वो काम था और इसका ये किस लोक बहुत अच्छा है उसको याद रखना आप जिसको मैंने बता चुका है अभी रिंड लो और घी पियो ये वाला ठीक है जिन्दगी में आए हो तो जी लो रिंड लो और घी पियो इस तरह से ठीक है उसको अंग्रेजी में दूसरा कहा जाता है ना सौरी अंग्रेजी नी संस्कृत में उसका इ प्रकास संसलेशन में क्या होता है भिया हम सूरी से प्रकास लेते हैं और पत्तियों से जो है आक्सिजन में माड होता है तो यह प्रकास उर्जा को किसी भी को नहीं करता है थिक है किसम करता है रासाइनी करता है ना कि यांतविक में क्या है क्यung tarkS पाई ओर एक और है है ठीक है चार-प्रकार के लोह पाया जाता है जिसमें सबसे जो प्रेमुक्य हमारे भारत पाया जाता है को हमारे भारत लूद्सके सबसे अच्छा जो यहां पर मेक्नेटाइड होलामski चेयराम की जाता है उसमें निफिर्गा नोह बहुत यह था रिवान टीक है को तो हेमेटाइड इसका सही आंसर है, बाफी पर ध्यान ना दे, हेमेटाइड पर ध्यान दे कीन दो देशों ने 40 मिलियन अमेरिकी डॉलर का 9 प्रवर्तक कोस का निर्मान किया है तो इसका जो सही आंसर है वो है भारत और इसरायल ने उस समय यह करेंट अफ्याइड का कोस का निर्मान किया था यह जो है 2016-2017 का करेंट अफ्यार है 2017-2018 ठीक है भारत में वैस्विक उद्यमयूका सम्मेलन वर्ष 2017 में कहां आयो किया गया था 2017 मेन है दो हजार सत्र वाद Miya सिंसेंन अब हैं थी शों मेन है को है इसमिय नए अल्प सब्सक्राइब First John तो इसका जो सही आंसर है वो है मार्च 2015 में चाली हुआ था यह ठीक है नेस्नल हाइवे जो रोड है उसको अच्छे से बनाने के लिए सागर माला पर उजिना स्टार्ट किया था पीम दोरा वर्स 1945 की प्रमु घटनाय में गिती विवेल योजना सिम्ला सम्मेलन नो से न विद एक दो और चार सही है सी अगला क्योंच के हम बात करें तो 26 वे नमबर पर है 1865 के पर चार निमली हित में से लोग प्रियांदुलन हुए कौन कौन से लोग प्रियांदुलन हुए देखे तो 1857 के पष्चाज जो अंदुलन हुए वो है निल करांती बिरसा मुंडा और ये गरınठी जो है सन्थाल विद्रो तो एक दो और चार सही है ऐक दो और चार सही है शे माय क्ते कह नतå इसे बना सकते हैं तो एक अगर सब आ रहा है तो एक-थो मम आनंके चले दूसरा भी बहृत सार में आ रहा है और दूसरा निल का विद्रो है निल करांटी वाला वो गांधी जी के आने के बाद हुआ था ठीक है तो 1857 के बाद ही है ना 1917 में कुछ हुआ था तो ये दूसरा भी सही हो जाता है और उसका बद बीरसा मुंदा उराव आपको याद रखना पड़ेगा ये चौथा नंबर भी सही तो एक दो चार सही सी इसका सही आंसर होगा तो बनाने का भी तुक्का लगाने का भी एक परमूला होता है मैठद होता है देखते हैं किसमें किसमें जादसम होना है करके नौपसान यूग में भारती उपमहादीब के उत्तर पश्चिमी छेतर में निमलिकेत में से किस स्थान पर क्रिसी के अब्धुदाय के प्रारंभिक प्रामाण प्राप्त हुए है तो जो प्रारंबिक क्रिसी के जो प्रमान प्राप्त हुए थे ना मेहरगड ये जो है पाकिस्तान अक्यूपाइड में हो गया है भी क्या है पहले मेहरगड भारत में था लेकिन अब जानते हैं ना 1947 के बाद से जो है डिवाइड हो गया है तो मेहरगड मेहरगड इसका सही ज दर्बार में प्रसिद कई था ठीक है बहुत पढ़े हैं हम लोग हरी सेन जो है इसका प्रयाक प्रसस्थी तो तीसरा भी है देखें वह प्रयाक प्रसस्थी का रचीता था ये भी सही है तो एक और तीन तो एकदम सही है और उसने देवी चंदर गुप्तम की महा कावी की रच प्रस प्रस जिद्धा अभियान ये सब के बारे में वर्णन किया है तो काफी इंट्रस्टिंग है प्रयाक प्रसक्ति कोडाई कनाल किस पहाड़ी में इस वह नहीं है पालनी हें हिल्स है दिश्ट रहता है अब जो नान रहता है आई यस तरह से नाल बना सकते हैं तो यह ज है स्विधि करें है यह जो है जन जाती दिया है और इसके बारे में को जो है शुमिलित करना देखें तो देखिए शेपकर रख़owser मारिया कही ज़्माइब करिए तो देखिए टोड़ा जन जाती है हुना में पाया जाता है एकदम सही भील जो है आपका राजिस्थन में पाय जाता है भील कहां पाय जाता है राजिस्थन में और फिर जरावस जो है अंडमान में पाय जाता है संथाल कहां पाय जाता है जहार खंड में पाय जाता है तो इस तरह से जो है सही आंसर आप दे सकते हैं तो इसका जो देख जो है वो अंडबाननी को बार दील समूह में पाय जाते हैं तो इसका जो सही आंसर हो गया बी तीन चार एक व दो सही अगला कुछन की बात करते हैं हम लोग निमलिकित में से कौन सा राष्टी जल मारग यह बहुत ही बढ़ी है क्वेश्चन है देखिए छे प्रकार के जल मा पास नेशनल वाटर वेस मतलब नेशनल वाटर वेस नेशनल वाटर वेस वान तू थी पोर फाइव और शीच छे हैं जिसमें से पहला गंगा नदी पर ही चलता है तो इसका जो राष्टी जल मारग है नंबर एक वो तो गंगा नदी पर है लेकिन कहां से कहां तक है पता है तो ये है आपके जो प्रयाग राज है ना प्रयाग राज प्रयाग राज इससे आपका हुगली ठीक है वहाँ तक है हुगली नदी के किनारे कौन सा सहर बसा है कुलकाता ठीक है तो कुलकाता ये हुगली याने के कुलकाता हुगली नदी का नाम है गंगा का नाम ही हुगली ह जब पहस्टी मगाल में एंटर करती है तो इसका जो नाम होता है गुगली हो जाता है और कुछ नहीं है और बड़ी है ये नेशनल वाटर वे कभी आप जाएए बोट में सफर कीजिए ये चलता है नेशनल लेवल पर चलता है ठीक है देश में निमलिखित में से कौन सा भाग भगोलिक छेतर सबसे प्राचीन है तो बात करें तो हिमाले परवत तो नमिंतम में आता है उत्तर भारत का मैदान ये नमिंतम में आता है भारती प्रायजिप का पठार ये जो भारती प्रायजिप का पठार है वो पुराना है पुर् क्था इतना सारा नदी है हमारे ऍसमें जैसे गंगा नदी का लाखो लाखो नहीं कहा जए तो मतलब बहुत सारे लाख ज़ादा हो जाएगा ठीक है बहुत सारे गंगा नदी के जो है अब वाहत अंत्र हैं ठीक है गंगा जमना सरस्वती यह सब है और लगभग हर राज्य की हर जीलों में एक नदी रहती है तो इस तरह से जब हम बात करें तो जो नदी से बहकर आने वाले मिट्टी होती है जलोल मिट्टी है और भारत में सबसे जलोल मिट्टी पाए जाती है इस तरह से आप रख सकते हैं जलोल मिट्टी है ठीक है संसदी प्रक्रिया में गिलोटीन क्या है देखें 36 गर की बात करें गिलोटीन भुपेज बगहल जी ने माननी इस्त्री भुपेज बगहल जी ने जब अभी कुछ दिन पहले बजट पारिद किया था उस समय तो उन्होंने डारेक्टली गिलोटीन के मातलम से बजट पारिद कर गिलोटीन मतलब क्या होता है देखें इसमें जो है फिर विधेयक पर बहुत को बंकर देना ऐसका मतलब क्या है किसी से कुछ बात docet नि करते हैं डारेक्टली वो क्या करते थे हैं बहुत के विना यानि कि किसी को प्राष्ट्रपती पद की सपत लेता है प्रधान मंत्री भी लेता है मंत्री पड़िसात के सदस्य हैं लोग सभा राजे सभा विधान सभा सभा सभी लेते हैं पद की सपत यह बना बना है उसी में से लोग सभा में सभा में प्राष्ट्रक्रे必नाए लने की सपत अनुछे 325 के मिसार बाह अपात काल के बिसमें क्या सहीं है? तो यह राष्रपती दौरा उसके घज़ित किया जाता है तो हां सही बात है राष्रपती जो है अपात काल की गोषना करता है बाह यह वाला थिक है? दो माह की भीतरी संसत की स्विक्रिटी मिल जानी चाहिए ऐसा नहीं है एक माह की भीतरी से संसत की स्विक्रिटी मिल जानी चाहिए देखे अगर दो माह में मिलता तो भाया देश में और पूरा काम हो गया रहता उसके बाद इसको अन्मती देने कोई मतलब नहीं है 1 म ses शुपूकत मिलने चाहिए Sabbath के साधराण वहमत है इस पर शुपूडितभीप मिलने चाहिए नहीं च्पूकत साथाराण वहमत होता है साथाराण है 3-शुपूकत में चाहिए वहमत से वापस किया जा सकता है में अच्छा भहुमत होना चीह तब ये होता है संसाथ केандь-णार आपका दो बाट इतीन बहुमत के वापस लिया जा सकता है इसको आपका वापस लिया जा सकता है इसको चैण पिर जो आश्मार रहा वह है तो ये गलत हो जाएगा इस पर संसद के संयुक्त अधिवेशन में स्विक्रिती ली जा सकती है संसद के संयुक्त अधिवेशन में इसकी स्विक्रिती ली जा सकती ही ये वाला सही होगा सकती है जो संभी संभी विवस्था में कौन से एक आत्मक तत्व पाय जाते हैं तो भारत को जो सविधान है वो लिखित सविधान है सविधान की सरवचता आत्मक तो इसको सही आंसर है वह एक दो टीनवह साथ नहीं हो सकता है एक दो तीनवा साथ ठीक है तो इसका जो सही आंसर है वो है एक दो तीनवा साथ ये ए इसका सही आंसर है एक तीनवा साथ तेके कठोर सविधान तो है पर वो जो है एक आत्मक्ता को नहीं दर्शाता है तो इसका जो सही आंसर है इसको नहीं लेंगे तो हम जो इसको वस लेंगे एक टीन वर साथ इसका से वगा कठोर अमम बल्चीला है हमारा सविहान कठोर अमम बल्चीला तो है पर वो जो है एकात्मक्त्था को नहीं दर साता है ठीक है अगला हम देखते हैं 30 में नंबर पे 30 के अंदर सरकार की गैर जलक्तान में सबसे योजना का पाठन ही है तो बीना योजना का हो से हमारा न कर्ड यनिक व्र सबस्ते किसे केंद्री सारवजिनों करम को वक्रानी Ms तो ये जो है हमारा भारा संचार निगम निमिटेब बी एस एनल उस समय जो है बी एस एनल को सबसे बड़ा नुक्सान हुआ nuclear 240 की बात कर रहे है तो I was में जो है बी एस एलिस्सका सही आंसर है भारा संचार निगम निमिटेब क्ले पाए कि अभी ये कम्पनी जो है जब भारती रिजर्व बैंक, कैस रिजर्व रेसियो, CRR में व्रिद्धी की गोशना करता है तब इसका अर्थ क्या है, कैस को रिजर्व रेसियो में जादा रखो ऐसा व्रिद्धी करो, ऐसा बोर रहे तो इसका मतलब है देखिए भाते दीजरों के पास उधार देने के लिए कम उध्रा होगी नहीं संगी सरकार के पास उधार देने के लिए कम उध्रा नहीं वैपारिक बैंक के पास उधार देने ही तो कम उध्रा रहेगी देखिए अब बैंक है उधार आपको कम देगा क्यों कम देगा क्योंकि उसको कैस जो है रिजर्व जादा रखना है न इसलिए CRR में इसका जो सही अन्सा है वो C है वैपारिक बैंकों के पास उधार देने हैं तो कम उधरा रहेगी CRR कैस रिजर्व रेशियो निमलिकेत को काला नुकरम अधार पर विन्यास करें जो सबसे पहला जो क्या हुआ था देखें 1925 की बात करें 1935 में जो आर्बी आई का ग्या होता है राश्टी करण उसके बाद इस बीइका जो है राश्टी करण होता है उसके बाद जो है चोधा प्रमुख ब्रेंको का भी अभी current affair है ये चोदा ब्रमुख ब्रेंको का राश्टी करन होता है बाद में ठीक है तो सबसे पहले जो आंसर है हमारे पास RBI याने तीसरा तीसरा फिर आपका होता है ये तो नहीं है तीसरा के बाद आपका आता है दूसरा SBI का फिर चौथा LIC का फिर पहला जो है तो इसका जो सही आंसर A है 3,2,4,1 सही 41 वाद हम 42 नमबर पर रखते हैं कौन सा दर्सन 3 रतन को मानता है 3 रतन त्री रत्म क्या है मैं बता देता हूँ पहले और इसका जो सही आंसर है वो भी होताता हूँ तो इसका जो सही आंसर है वो है त्री रत्म को मानने वाला ये है बौध जर्शन ठीक है बौध स्री स्री ये जो है बौध नहीं है इसका जो सही आंसर है वो जैन है क्योंकि देखिए इसका माई explanation देता हूँ कैसे यह जैन होगा तो यह जो जैन है वो तीन रत्न को मानता है वो है सम्यक ज्यान देखिए कभी confusion हो जाता है ना बहुत जैन में ठीक है सम्यक ज्यान सम्यक दर्शन सम्यक ज्यान सम्यक दर्शन और फोड़ा सा त। यह हुदा थोड़ा सा करने dos थोड़ा सा कैर फिली पड़िए गा कि छणिक्वाद का प्रतिपादन किस ने किया प्रतिपादन किया था तो मात्मा तो ने किया था महात्मा इंटैथ यह इसन दोओन पढता है Jai तो फिलाल कले भी आंसर दिखते हैं तो इसका जो प्रीपाद्धे ने किया था महात्मा थ माध्माबुधन ने अनाथमवाद की सिद्धान्थ लिए था बौद दर्सन का है यह जो अनात्मवाद भी दाजनत उन्हीं का है सबसे पहले हमारे वर्षा होती है सबसे और कर्पर के क हमारा सबसे की कारा है सबसे सतिक निर्वा और सिकारा माल की रूप में उपयोग करता है तो देखिए चुना पत्तर को हम लोग क्रस्ट करते हैं क्रस्ट यान के छोटे-छोटे तुकड़ों में पीस लेते हैं पीसने बाद इसका क्लिंकर बनता है क्लिंकर के बाद उसमें जिब सब मिला तो फानले सिमेंट बन जाता है इस तरह से आप देखें होंगे कई बार पड़ें होंगे science में घृक कैई दसवी के भुस्तक में अई है निर्मला जो सितारमन है भारत में किस करम की महीला रक्ष मंत्री है तो उसमनहीं जो निर्मला सितारमन वित्धमन्तरी ना होकर रक्षमन्तरी थी और यह कन से नंब्र की थी प्र क्या नाम है उस जो रेड कर रखे रहती है वो क्या है इंडोनेसिया में आउजीत होने वाला अठारवे एस्यान खेल दोजार अठारा कीस अधी में होंगे तो यह जो पुराना क्वेश्चन था करेंट अफेर का था और यह जो हुआ था वो आइधिंक यह हुआ था अठारा स दो अगस्त तो इसको जो है आप अपडेट करके पढ़िएगा देखे दोजार अठारा लिखा है ना उसको आप क्या कर लिए दोजार बीस और दोजार बीस का आप नेट में सर्च मारिए और फिर बताइए कमेंट वाक्स में कि इंडोनेसिया में आजीत होने वाला अठार दोजार बाइस दोजार बाइस में होने वाला है ठीक है तो वो कब होगा आप बताइए यह करेंट अफ्यर का क्वेश्चन है तो आप इसमें टेंसन ना लें जनवरी दोजार अठार तक कि भारती खिलाडी ने फुटबाल में सबसे ज़्यादा गोल किये थे तो यह जो फ किस भारती खिलाडी ने फुटबाल में सबसे ज़्यादा गोल किये हैं तो उसका जो है आप सर्च करें और उसको आप फिर बनाए ठीक है इस तरह से पढ़ा जाता है वर्ड स्थिपिंग फोरम दोजा सत्रक आयोजन भारत में की सिस्थान पर किया गया था तो देखिए व अगर देखते हैं लोग 46 गड की किस लेखक ने सेख स्पीर के नाटक कमेडिय आफ एरर्रत का चॅझ गड़ी में अनुवात किया है तो इसका जो सही आंसर है वो है सुकलाल प्रसाथ सुकला इन्होंने जो कमीडी आफ एरर्रस शेटिस गड़ी में इन्होंने अनुवात क वह समुद्द्रगुप्त के प्रयाक प्रसस्ती में कोसल के सासाक का नाम था ताम कोसल के सासा कर नाम था उस समय होग कि इसहिसई पर नहीं किती है ऑरह संभूद्ध्र गुप्त ने में तो मुन्हीं इसनुम्रा को सिर्ज जोरित कुछे विशनुन दूड़्स वायाँ गृप्त्रामृ यह था को सिर्जिक यहिए कश्ट सबन्हींा था G 2025 महापरमाद, यह महापरमाद क्या करता था लगान वसूली का काम की रह्ए करता था यह पूछ अदिकारी था, ठीक है सूची एक को दो से सुमिलित करना है हमको यह कहां कहां से थे, व्यक्ति सत्यग्रह से भाग लेने वाले कों-कों से तो अचारे विनोबा भाव से थे तो अचारे विनुबा भावे यति यतिनलाल जयन राम गुपालतिवारी रतनाकर जार तो देखिए राम गुपालतिवारी का एकदम कन्फर्म है ये थे बिलास्पुर से थे रतनाकर जार ये दूर्ग से थे यति यति नलाल जेन ये रायपुर से थे और विनुबा भावे ये पौनार से थे अचार विनुबा भावे पौनार महाराष्ट तो इसको जो सही आंसर है एक का एक हो जाएगा और दूसरे का आपका क्या हो जाएगा तीन और सी का आपका हो जाएगा चार और डी का हो जागा दो ठीक है तो सही आंसर है ए है यानि कि एक तीन चार दो अचारे विनोबा भावे पाउनार महाराष्ट से से बहुत ही अच्छे स्याद रखना क्योंकि ये प्रश्ट न दूसरे तरीके से बुपूजा साथ इसे महाराष्ट पाउनार से कौन क्रांतिकारी भाग लेते हैं तो इसका जो सही आंसर होगा अचारे विनोबा भावे होगा ठीक है पच्छ पनवे नमबर की कोश्चन की बात करें च्छतित गर राजिन सकल घरली उत्पाद में बाहरवे पंच वनसी उजना में इस्थिर मुली पर उसत वार्तिक व्रिद्धी आर्थिक विद्धार का नुमान किया गया था वो क्या है तो जो अगर हम बात करें तो इसका जो सही आंसर है वो है 7.2.3 इसका जो सही आंसर है 7.2.3 है ठीक है 36 गर राज प्रति व्यक्ति आये वर्थ 2011-12 के इस्थिर किम्तों की दर पर 2016-17 के लिए क्या अनुमानित की गई है तो उस समय जो किया गया था अनुमान वो है 99772 लेकिन ये प्रशन अब नहीं आएगा अब जो डेटा आएगा वह 2019-20 का आएगा तो अब जो 2019-20 के आर्थिक सरविक्षन में लिए गया है न वो इस्तिर भावप न देकर वो दिया है प्रशलित भाववाला आप याद रखले प्रशलित भाववाला में क्या दिया है तो इसका जो आप आंसर लेंगे वो है 98,000, 98,215 रुपए प्रतिवेक्ति आया है मतलब 36 गड़ में ठीक है जो डेटा है ना अर्थिक सर्वेक्षनल का 99,281 अगर भारत में बात करें ना तो यह जो डेटा है वो है 1,35,50 रुपए यह है तो आप 36 गड़ वाले याद रखें 98,211 यह फ्रचलित भाव पर है लेकिन 2019 बीस में यह डाटा दिया हुआ है और इस तिर भाव वाले नहीं दिया हुआ है तो संभावित क्वेश्चन अगर बात करें च्छप पनवे नमबर पे 98,281 आप याद रखें इसको याद ना रखें यह पुराना डेटा हो चुका है तो 98,281 इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक 36 गर राज जम्में क्रिसी यांतरी की करण पर सब्मिशन योजना कब से क्रियानवित की जा रही है तो इसका जो सही आंसर है 2014-15 उस समय से क्रिसी यांतरी की करण सब्मिशन योजना लागू की गी यह पुराना डेटा है इसको आप उतना याद नहीं रखना है यह करेंट अफिर से लेटेज क्वेशन था इसके लाव हम बात करते हैं अन्ठा वनवा नंबर की 36 गड़ में सुन्य ब्याज कवर क्रिसी रीड किसानों को 30 वर से दिया जा रहा है देखें 36 गड़ के जो क्रिसी रीड है उसको तुन्य ब्याज कवर दिया जा रहा है थीक है 2016-17 में 36 गड़ राज का सकल घरी लुद पाग में वानिकी का योगदान देखें अब 2016-17 वाला डेटा आपको याद नहीं रखना है 2019-20 वाला आपको याद रखना है उस समय तो था दो तोसमरस तीन एक कुछradas ता ज किसा लेकार अब आ कि अब आपको याद रखना है अब आंपको डेटा याद रखना है वह लिग पॉई-नई-उन देखना है और आपको ने देटा याद रखना है वह है 2.91% इसका सही आंसर होगा 2.91% क्योंकि नया डेटा इसलिए याद रखना ज़रूरी है क्योंकि आर्थिक जो सर्वेक्षण है वो हर साल बदलता है आर्थिक सर्वेक्षण और जो नया आता है उसी को जो है तो जो वानकी चेतर में जो अभी वरतमान में 2.91% अनुमानित किया गया है ठीक है योगदान उसको आप याद रखें 2.91 को 36 गड़ में समझाई जल संसाधनों स्रोतों के विकास के नतर गया 2015 15 और 16 में कितने वाटर हार्ट वेस्टिंग सिस्टम का लक्ष रखा गया था उस समय तो है 50 का लक्ष रखा गया तो पुराना डेटा यह भी आपको नया कोशन बना के इसको देखना पड़ेगा इस तरह से अभी योजना कुछ नहीं चर रहा है थीक है पहले पचास था 36 गर राज जमें किस दलहन का वर्ष 2015-16 में बात करें दलहन में अगर बात करें तो चना ही हमारे यहां सबसे ज़्यादा होता है अगर दलहन में सबसे ज़्यादा होता है अगर 2015-16 की बात करें या अगर 2019-2020 की भी बात करें तो चना ही सबसे ज़्यादा होता है लेकिन इस आपको देखना पड़ेगा आर्थिसर वेक्षा आई थिंग जो है चना ही इसका सही आंसर होगा नए डाटा में भी 36 गर्नाज में कोईला को उत्पादन वर्स 2012-13 से 2015-16 के उधी में किस वर्स पिछले वर्स की तुनला में घटा था तो यह जो घटा था आपके 2014-15 है साइद इसका आंसर नहीं ध्यान आ रही है जो है इसका जो सही आंसर होगा वो है 2015-16 में कोईला को उत्पादन घटा था लेकिन यह जो है आपका आर्थी सर्वेक्षन से प्रश्ण है तो आप नया डाटा याद रखें 2020 का याद रखें नया डेटा आपको याद रखना पड़ेगा अगला देखते हैं 36 गर राज के खनी जुत पादन का मुल्य अखिल भारत के कुल खनी मुल्य का सबसे अधिक प्रतिसा 2012-13-16-17 अक्टूबर तक अधिम की सुवर्स रहा तो जो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा इसका जो सही आंसर बी यह क्या हो गया कुछ टेक्निकल फॉल्ट आ गया था ठीक है तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा हमारा डी यह दो जार आ शरक कुदर टेक है यह था तो इसको यह जो है करें करिंटक अबप्र च्शंज प्रॉब्लम में अलग से इसी इसी इजी को मैं 2 2019-20 के form में बना खे marli अलग सी वीडियो लाँगा तो उपन ज्यूरूर देखिए गा तो अब इसको यार 세़्चिए अधिsyर तो देखे राइपूर में है बिलाजपूर में है बिलाई में राधनका में है तो अपेरल ट्रेनिंग सेंटर तो यहां पर ट्रेनिंग दिया जाता है डिजाइनिंग के लिए ठीक है देख का पहला योग आयोग किस तरा जमी स्थापिक किया गया नन अदर देन हमारा चतिस गड़ चतिस गड़ में क्या है पहला योग आयोग आयोग आपको पता होगा राष्टी योग दिवस कब मना जाता है 21 जून को तो 2015 से मनाया जा रहा है योग दिवस और चतिस गड़ में योग आयोग की इस्थापना की गई है देश का पहला योग आयोग आयोग चतिस गड़ में तीक है इसको आप याद रखें बहुत इंपोर्टेंट हो सकता है यह कभी भी आ सकता है ना बारभी पंच वरसी योजना मे ये लिए उद्योग का आउसत विर्धी दर कीमतों पर क्या लक्ष निधारित किया गया था उस समय की बात है ये बारभी पंच वरसी योजना में ये 7.5 ही आ गया था तो ये पुराना प्रशन है ना अब यो जो है पंच वरसी योजना मेरे खाल से नहीं आएगा क्योंकि अब निती आयोग बन गया है ना निती आयोग से बहुत सारा क्वेस्चन आएंगे तो ये पुराना डेटा है पहली पंच वरसी योजना पहली से लेकर बारभी तेरभी पंच वरसी योजना तक है तो सारे डेटा आपको याद रहने के जुरूरत नहीं है अभी जो निती आयोगे ना उसका डेटा आप याद रखें यदि जीला पंचायत का अध्यक्ष निलंबित हो जाए तो क्या होता है अगला कुश्चन ये बहुत इंपॉर्डेंट हो सकता है आपके लिए देखिए जो जितने भी डेटा वाले कुश्चन बताया हूं उसमें आपको ब्रहम अध्यक्ष बन जाएगा ऐसा नहीं है अध्यक्ष पद रिखत हो रहेगा ऐसा भी नहीं है सदस्य गण इस्थानपत्र अध्यक्ष का निर्वाचन करेंगे ये सही है अब जो सदस्य से अगर हड़ जाता है अध्यक्ष अगर हड़ जाता है तो जो सदस्य है वो क्या अधर्स का फिर से निर्वाचन कर लेंगे ठीक है तो ये सही आंसर इसका क्या होगा डी होगा ठीक है इसका अंसर डी होगा नगरपालिका की अधी की विसे में क्या सही है तो नगरपालिका का अधी की विसे में देखते हैं क्या क्या सही है नगरपालिका की अधी की गर्णा निर्वाचन प्रणाम की घोषना की दिथी से की जाती है बिल्कुल सही नगर पालिका की अधिकी गर्णा प्रथम सम्मिलन की दिथी से होता है यह सही है यह गलत है सौरी सौरी दिर्वाचन की दिथी से प्रणांगोशन होने किसी से नहीं होता है बलकि आपके प्रथम सम्मिलन की दिथी से चाहे आप ग्राम पंचायत ले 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 जो प्रथम सम्मिलन होता है उसी की दिथी से गर्णा की जाती है तो इसका आंसर होगा वो सेकेंड वाला होगा थोड़ से mistake हो गया था नगरपाली का क्योदी पांच वर्स की होती है हाँ सही बात है यदि नगरपाली का दो वर्स में विगटित कर दी जाए तो नई नगरपाली का तीन वर्स के लिए होगा सही बात है देखे कोई भी है जैसे ग्राम पंचायद है अगर दो वर्स में विगटित हो जाती है तो अगले त्रीन वर्स के लिए रहेगी सेम नगरपाली का खेली भी यही नियम लाग होता है यदि नगरपाली का दो वर्स में विगटित कर जा तो यह होगा क्या नहीं होगा यह आंसर गलत तो इसको जो सही आंसर है दो, तीन और चार सही इसका सही आंसर होगा तो इसमें आप समय देखें दो, तीन और चार सही तो आंसर B होगा दो, तीन और चार सही देखें आप टेंसर ना लें आराम से महनत करें आराम से आपका जो है च्यतिगजी में पीसिवे में सेलेक्शन होगा। क्राम पंचायत का सर पंच कब अप्रत्यक्षरूप से निर्वाचित किया जाता है तो ग्राम पंचायत का चुट कर दिया सर्पंच का चुनाओ ना अंधू हो यह सकता क्वह जञा कर लोग सरपंच का अंधू चुनाओ करवा सकते हैं उसको मरत från दो घर चुनाओ ही नहीं हो रहा है नाम टो रहा है ओर कंव सान हो गये है या फिर स्थे 6 मैनस यह ज़ाद हो गये तब यदि एक पार्सद वेवसाई होते हुए किसी अन्य व्यक्ति की और से नगर पालीका परिसद के विरुद कारे करता है तो क्या होगा और कलेक्टर उसे पद से हटा देगा पारसत नहीं बन सकता हूँ आज मिश्यर है पारसत को हटाने का सकती किसके पास है कलेक्टर के पास है यह आप याद रखें चाहिए दोनों मिलते हैं यह जो जगह ना है सुरच पूर जीला है सूरज पूर जीला अब एकदम जगह का मुझे परफेक्ट याद नहीं है लेकिन सूरज पूर जीला में है 36 गड़ के किस जीले में मानव विकास सुचकांग सरवाधी का था मानव विकास सुचकांग को समय कोर्बा का था सबसे अधिक अभी 2019-2020 में किसका है इसका डेटा आपको देखना पड़ेगा था यह जो है हम पेपर सॉल कर रहे हैं 2017-18 तो आप देख लिजी इसका किस राज्य की राज्य की दक्षरी सीमा कुझ यधारिक करती है तो इसका जो सही आंसर है वो आंद्र प्रडेश और तेलंगाना चोंकि जादा जर जो ऐड़ेए है वो यह विसका वर्वर करता है तो आंद्र प्रेश का सही जवाब होगा तो 36 गर कि मतलब नीचे में कों सा राज्य है एसा पूछना हैै उसका किस जीले में सीता लेखनी पहाड है तो किस जीले में सीता लेखनी पहाड है सीता लेखनी की जो पहाड है न वो आपका कहां पे है कोरियम भी नहीं है सूरजपुर में है सीता लेखनी का पहाड जो कहां पहाड सूरजपुर में है अगला हम बात करें राइपूर संभा की विशेश पिछली जंजाती कौन सी है तो बिंजवार विजवार राइपूर संभा की विशेश पिछली जंजाती है राइपूर संभा की विशेश पिछली जंजाती है राइपूर संभा की विशेश पिछली जंजाती है जंजाती से सब्सक्राइब करनल पी वांस एगनू आया था तो रतनपूर से राइपूर रधानी राइपूर रधानी ले जाने वाले वाशे कोन थे यह थे काक्ति वंसके जो स्री कल्चुरी वंसके थे राम नाम था उनका क्या नाम था ठीक है ब्रह्म देव राय की यागदु नहीं ले गया उन वहाँ पर एट द्रमिन दारियों के बीच विवाद है मी सेंडिस ठीक है यह और मिस्टर काफ़र्ड यह किया थे ब्रिटिश रख्षा के समापती ठीक है काफ़र्ड थे कराफ़र्ड ठीक है यह थे तो इसको जो सही आंसर हमारे पास वह यह हो जाता है एक का दो दो का एक का दो दो का एक ठीक है यानि कि ए आंसर इसका सही होगा कौन सा ये वाला दो एक चार तीन ठीक है अगला कोश्चन की अगर हम बात करें तो ये है देखे रतनाकर जहा की सिस्थान के स्वतनतरता संग्राम से नानी थे तो रतनाकर जहा तो इसमें जो है सही जवाब होगा इन में से कोई नहीं क्योंकि दूर्ग इसमें आपसर में दिया ही नहीं है तो ऐसे कुछ प्रश्ण है वो डारेक्ली आपको देखने से बन जाएंगे उसको आप याद रखें निमलिखित में से कौन जोड़ी सुमेलित है तो सुमेलित क्या है जोड़ी इसका देखते है सत्यक्रह आस्रम राइपूर 1921 ये लच्ष्मी नरायन दास ठीक है राश्टी पंचायत 1921 जै करण डागा ठीक है खादी आस्रम 1922 छोटेला सी वास्ताव ऐसा नहीं है राश्टी वक्संग 1922 ये भावान दी नहीं है तस्यिल कंग्रेस कमेटी इसा कुछ छे दिला नहीं है तो इसको जो सही आंसर है वो है सिर्फ ये जो राश्टी पंचायत 1921 में हुआ था राइपूर में उसका जो संगठन का व्यक्ति था वो था जै करंडागा तो बीस का सही जवाब है केवल बी तो आपका 78 वे जो नंबर है उसका जो सही आंसर है वो है जै करंडागा 36 गर राज के सकल घरेलू उत्पाद में इस्थिर कीमतुपर वर्ष 2011-12-2016 2017 की अउधी सेवा चेतर की योगदान की प्रविक्ति क्या है देखे सेवा चेतर का जो हमेशा कहा रहा है जो है बढ़ता रहा है लेकिन वर्ष 2011-16-17 तक उतार चड़ा हुआ इसमें क्या हुआ 79 में अगर बात करें तो इसमें उतार चड़ा हुआ देखने को मिला था 2019-2020 में क्या हुआ है 2011-2020 की बात करें तो इसमें भी उतार चड़ा हुआ यह दिखेगा ठीक है हमेशा बढ़ता नहीं रहता है कुछ चीज होता है ना पहले वर्ष से जादा बढ़ गया फिर दूसरे वर्ष कम बढ़ गया इस प्रकार करता है सीसू और तरून और किसूर इस तरह से रहता है तो ठीक है सीसू के बाद आता है तरून तरून के बाद आता है किसूर किसूर व्यस्ट के अनके तो किसूर व्यस्टा में क्या है देखें सीसू में क्या करते हैं पचास हर देते हैं तो डी इसका सही जवाब होगा डी तो अगला कोस्चन हम देखते हैं अगला कोस्चन हमारे पास है यह अगला कोस्चन है यह एक स्न 게 अगला कोस्चन क्या है यह 37 पराज के वर्स 2016 सथर्रा के बजट में राज के keywords के यह कूल कर राजर्स में प्रतेक्ष कर में तो इसका सही अंसर था उनमें से कोई वी नहीं था था, Okay तो इन में से कोई नहीं इसका आंसर होगा किसे सामिल नहीं किया गया है तो इसका आंसर क्या होगा ई होगा अगला कुश्चन के अगर हम बात करें अगला कुश्चन तो राश्ती क्रिसी विकास योजना में किसे सामिल नहीं किया गया है तो या किया जा सकता है तो मिट्टी परिक्षण को किया गया है वरक्यम गुर्ण नियंत्र परिक्षण किया गया है तो सामिल नहीं किया गया है मैं इसका भी आंसर ई होगा तो ऐसे यह जुनाओं के बारे में डारेक्ट ली आपको दे सकता है प्रश्ण बढ़िया है चतिरत द्राज मंडी Board अपनी सेकल आयका कितना प्रतिशाथ प्रतिवार्स Oh क्रिसक कल्यान में जमा कराता है तो मंडी का कल्यान area capita तुन में से यह आनसर है कुछ FC कराता होगा एक परसन हुआ थे नहीं करा सकता 5-10 थीक है PPP Public Private Partnership कौन सी पार्क की स्थापना नहीं की जा सकती 36 गड़ में PPP model पर कौन सी पार्क की स्थापना नहीं की जा सकती PPP मतलब Public Private Partnership तो इंजिरिंग पार्क कर सकते हैं ठीक है इंस्ट्मेंट कर सकते हैं दूसरी लोग फुट प्रोसेसिंग पर्क में कर सकते हैं आईटी पार्क में भी कर सकते हैं ठीक है लगूवन उपज परधारिद जो है अध्योगिक पार्क लगूवन उपज यानिके वन से रिलेटेड जो काम है वह अब बहुत सारे मिलके नहीं कर सकते हैं छोटा लगूवन है तो टीपपी मौडल के ताहर इनको नहीं कर द्याता रहा लगूवन उपज को कि ठीक है वन से जो उपज होता है सअब नख सढसवप्रफाय जीले में बच्चे में आय को आयी इंट नेस्बरश की पर इंडियां को निश्मूइस पर में इंडिय। आपक है जिय double Reading और का लुका है तदे करुए और प्रतियोग पही चाहों में विशेख कोचिंग सुधा देने के लिए में श्रल तो ये सिर्फ छे कि उट समय की तुछ चोंह आपके कोचिंग यह आवासी विद्याले बनाए गया थे जिसमें जो है नीट की तियारी ठीक है जे डबली की तियारी ठीक है जे इमेंस जे इडवांस आयएटी के लिए और मेडिकल के लिए और साथ में क्लेट के लिए भी ठीक है लाउ के लिए इनको तियारी करा जाता है कौसल विकास योजना की सवर्थ से लागू हुआ है 2015 से लागू हुआ है 2015 से अगर लाग कोश्य नहीं बात करते हैं 36 गर में तेंदू पत्ता बोनस तिहार 2017 कब मनाया गया तो 2 दिसंबर से 11 दिसंबर तक ये जो है मनाया गया तक इसान आक ये मुख्यमंत्री हमारे थे 30 गर में प्रति द्यार्थेयों को प्रतिवर्स कितनी रासी की सायथा दि ये तो इसमें से कोई नी टेखिया है आई-एटी में प्रवेश कर रहे हो तो प्रतिवर्थ की नियर सहातरासी फिक्स नहीं होता ना जैसे टलेंटेट कोई लड़का है तो अपने मन से कोई विधायक या मुख्यमतित दे सकते हैं पर ऐसा फिक्सरासी नहीं है यदि पंचाथ चुनाव में मदान की पुर्व किसी अभ्यारती की मृत्ती हो जाती है अब भाई सरपंच बनने जा रहे हो अचानक से मृत्ती हो गया हार्ट अटेक्स से तो मदान इस्थे होगा क्या नहीं होगा मदान की नहीं होगा ठीक है यदि केवल एक अभ्यारती से तरह जाता है ना तो मदान इस्थे हो जाएगा और एक से अधिक अभी अभ्यर्थी है यानि कि जो पद पर लड़ने के लिए खड़े हैं तो उसी सिति में जो है सगित नहीं होगा दो से अधिक रहेंगे तो ठीक है क्योंकि उनके बीच में जो है क्या होगा competition हो सकता है पंचायच चुनाओं के विशय में क्या सही है फिर से पंचायच चुनाओं के बारे में एक जिल्या निर्वाचन अधिकारी होता है हाँ होता है एक या अधिक रिटनिंग अधिकारी होते हैं एक या अधिक होगे या नहीं इसको देखते हैं हम लोग क्या होते हैं ठीक है इसका जो सही जवाब है वैसे देखते हैं इसका नीचे में क्या है इसका सही जवाब है रिट्निंग अधिकारी क्नुप्ति ये रिट्निंग अधिकारी जो है जो छुनाओनाओ कर्वाते हैं herkes 59 अयोग में संती से जीलियन निरवाचन अधिकारी कर सकता है नयात पसिदार जर्मद पचांथ के लिए रिट्निंग अधिकारी हो sap 수 sap zebra a एक 235 अधिकारी हो sap तो यह पंचाय चुनाव के लिए लंबा चौना प्रश्ण रहता है इसको पढ़ना पढ़ता है समझना पढ़ता है उसके बाद यह आप आंसर इसको दे पाएंगे बुझे अभी जल्दी पढ़ाना इसलिए मैं डारेक्ली आंसर देखके आपको इसको बता दिया हूं ठीक है कुडुक बोली कौन सा कुडुक उराव इसको जो सही आंसर है उराव जन जाती जो है कुडुक बोली बोलती है माटी तेहार की संभाग की जन जाती मनाती है तो माटी तेहार जो है बस्तर संभाग की जन जाती मनाती है इसको ठीक है बस्तर संभाग तो कुडुक उराव ब्रदरी गयान के लिए प्रसीद एक कोंडा गाओं किसे लिए प्रसीद कड़वा कॉंडा गाव में गढ़वा सिल्फ प्रसिद्ध ना घ्रवायर्व सिल्फ्स क्या होता है लोह द तामबा या लोहे को पीखला कर झाल मुर्थी घौल कर मुड़ी काशेन में sedate नकर पंचयत की वाड समिथ बंद कर वाड मिलकर व उनसी वाड मं को यह अगला अगला हम बात करें तो अंठान भी नबल भारत के संदर में 36 जो है कौन से प्राइडिक के अंदर में आती है तो पुर्वी पुर्वी भाग है भारत का और यह उच्छ भूमी भाग में आता है क्योंकि यहां पर समुद्र वगेरा तो यह उच्छ भूमी यह उच्छ भूमी पर दर यह उच्छ भूमि क्या वकलते हैं बताहित कैना है जब टीन और से भारत धिराakap का और हमाशा करते दर का यह यहां तो प्रायड की उच्छ भूमी चाथिजगर आंतर राजी सीमा पर जीलो की संख्या कितनी है तो अथारा तो अभी गवरिलापंड मर्वाही जो बना है तो बिलासपूर अब अलग होगया है बिलासपूर अब टच नहीं करता है लेकिन अभी बिशिद जीले आठारा तो चलो यहां पर राइग आपका धंतरी कंडग क confuse के बाद आपका बस्तर टच करता है के बिजापूर के बाद आपका राजनांगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउंगाउ इसके लाबा जिले हैं जो इसको मैं आपको देखे बताऊंगा अभी मैं आप मेरे कुछे से याद नी है थोड़ा सा डिविजेन करना पड़ेगा तो उसमें जो टच करता है तो 18 जूता हैberries 17 महानधी का पॉर्णाडी के नाम मिराद पना भताया और देखते हैं कौन-कों सा जूता है फिंशू है मुंझा याद आ रहा है मुंगेली फिन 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 मुंगेली चूता है मुंकेली भीं४कर्णार के इंपी टच करता है ठीक है अगला हम देखते हैं महा नदी का पौराई के नाम निलोत पला बताया गया है किसमें बताया गया है देखें चित्रोत पला की बात करें हम लोग निलोत पला चित्रोत पला चित्रोत पला जो बताया गया है वो है महा भारत में कहां बताया गया है महा भारत में तो आपसन में नहीं दिया ए इसे दो यzub को जाएं को आपको न orthogon नहीं को सब्सक्रान है नियुक्ति की को आपको जूंक Trva एक सब्सक्रान है तो इसे के साथ हमारा Χंड उत्क उल्र सकव तो टी दॉप कतर ना रहा यहां पी complete होता है जो आर्थिक सर्वेक्षण के question है उसको आप नए डेटा के साथ याद करें और नए डेटा वाले जो question है आर्थिक सर्वेक्षण और जो आया हुआ question है उनको मैं 2020 के तापेक्ष या प्रपेक्ष में लाऊंगा उसका लग वीडियो ठीक है तो thanks for watching channel को अगर subscribe नहीं किये हैं तो subscribe करें like करें bell icon को press करें